नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 3 नवंबर 2022 के दैनिक क्विज प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस तथा पीआईबी को आधार बनाकर प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपको दिए जाते हैं। साथ साथ विगत वर्षों में UPSC के द्वारा प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हम आपको अभ्यास के लिए देते हैं और अंत में आज के एक महत्वपूर्ण तथ्य की चर्चा करते हैं। आज के दैनिक क्विज को प्रारंभ करने से पहले आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण सूचना है। BYJU'S Exam Prep IAS के द्वारा सिविल सेवा परीक्षा 2023 के लिए प्रारंभिक परीक्षा को आधार बनाकर आपके लिए अखिल भारतीय स्तर पर एक प्रारंभिक परीक्षा के लिए मॉक टेस्ट श्रृंखला प्रारंभ की जा रही है। इस श्रृंखला का जो पहला टेस्ट है वो आगामी 6 नवंबर को आयोजित किया जाएगा सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे के बीच में। यह आपके लिए पूरी तरह से फ्री है, आप इसमें भाग ले सकते हैं और इसमें भाग लेने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है वहां पर अपना रजिस्ट्रेशन कराना है। ध्यान रखें, हमारी यह प्रारंभिक परीक्षा की जो मॉक टेस्ट श्रृंखला है यह ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रकार में उपलब्ध है। तो अगर आप ऑफलाइन एक तरह से इसको देना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म दिया गया है, वो आप फिल करें और ऑफलाइन सेंटर पर भी आप यह मॉक टेस्ट दे सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम देखें जो दूसरा हमारा मॉक टेस्ट है 13 नवंबर को, वह भी आपके लिए मुफ्त है। आज ही हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को उपयोग करके आप अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कराएं और इस अखिल भारतीय स्तर पर जो हमारी मॉक टेस्ट श्रृंखला आयोजित की जा रही है उसमें भाग लें। ध्यान रखें कि यहाँ पर अखिल भारतीय स्तर पर जो भी रैंकिंग होगी वो आपको दी जाएगी, तो इस आधार पर आप अखिल भारतीय स्तर पर जो रैंकिंग है उससे अनुमान लगा पाएंगे आपकी प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी का स्तर किस रूप में है। दैनिक क्विज के हम पहले प्रश्न को देखते हैं। राष्ट्रीय हरित अधिकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं यह हैं। पहला, इसके पास पर्यावरणीय मुद्दों का स्वतः संज्ञान लेने की शक्ति है। ध्यान रखें, सुओ मोटो यानी स्वतः संज्ञान लेने की जो शक्ति है वो राष्ट्रीय हरित अधिकरण के पास में है, तो पहला कथन यहाँ पर सत्य है। दूसरा, अधिकरण नागरिक प्रक्रिया संहिता 1908 के तहत निर्धारित प्रक्रिया से बाध्य है। ध्यान रखें, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के लिए प्रमुख रूप से जो हमारी नागरिक प्रक्रिया संहिता 1908 है उसके अंतर्गत वो बाध्य नहीं है। प्रमुख रूप से अगर हम राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी एनजीटी की बात करें तो इसके द्वारा जो भी निर्णय होते हैं वो नेचुरल जस्टिस यानी प्रमुख रूप से प्राकृतिक एक तरह से न्याय का जो सिद्धांत होता है उसके आधार पर दिए जाते हैं। तो यह नागरिक प्रक्रिया संहिता 1908 से बाध्य है, ऐसा नहीं है, क्योंकि नेचुरल जस्टिस या प्राकृतिक न्याय के आधार पर यह निर्णय देता है। दूसरा कथन असत्य है। तीसरा, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के पास वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 से संबंधित किसी भी मामले की सुनवाई करने का अधिकार नहीं है। हम ध्यान रखें, एनजीटी की स्थापना का 2010 का जो कानून है उसके अगर हम शेड्यूल 1 यानी अनुसूची 1 की बात करते हैं तो ये अलग-अलग कानून है जिसके अंतर्गत एनजीटी प्रमुख रूप से निर्णय देने की स्थितियों में आता है, यानी इस कानून के आधार पर प्रमुख रूप से जो मामले हैं वो एनजीटी के पास जाते हैं।
यानी the water prevention and control of pollution act 1974, the water prevention and control of pollution cess act 1977, the forest conservation act 1980, the air prevention and control of pollution act 1981, the environment protection act 1986, the public liability insurance act 1991 और अंत में द बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002। तो ये अलग अलग कानून है जिसके अंतर्गत अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से राष्ट्रीय हरित अधिकरण के द्वारा जो मामले हैं उनकी सुनवाई की जाती है। इसमें अगर हम देखें तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंतर्गत मामलों की सुनवाई करने का इसे अधिकार नहीं है। इस आधार पर तीसरा कथन सत्य है। पहला और तीसरा कथन सत्य है, इसीलिए हमारा उत्तर है सी, केवल एक और तीन सत्य है। यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि अगर हम फॉरेस्ट सर्वे इंस्टीट्यूट यानी एफएसआई की रिपोर्ट देखें तो जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में एक प्रकार की टाइगर सफारी, जिसको पाखरो टाइगर सफारी प्रोजेक्ट कहा जा रहा है, उसका निर्माण हो रहा है। इस परियोजना के लिए केवल एक पेड़ को गिराने के लिए कहा गया था, यानी उसकी अनुमति थी, और यहाँ पर एक तरह से जो रिपोर्ट में कहा जा रहा है लगभग 6000 पेड़ों को गिराया गया है। इस मामले के संदर्भ में अगर हम एनजीटी की बात करें तो उसने स्वतः संज्ञान यानी सुओ मोटो इसके बारे में जानकारी ली है और इसकी प्रक्रियाएं एक तरह से जांच के रूप में उसने आगे बढ़ाई हैं। दैनिक क्विज के दूसरे प्रश्न को हम देखते हैं। किसी व्यक्ति की राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सी अर्हताएं संविधान द्वारा निर्धारित की गई हैं? पहला, वह भारत का नागरिक होना चाहिए, कथन सत्य है। दूसरा, वह 35 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो। तीसरा, वह उस राज्य से संबंधित नहीं होना चाहिए जहां उसे नियुक्त किया गया है ताकि वह क्षेत्रीय राजनीति से स्वतंत्र रह सके। इस तरह की बाध्यता राज्यपाल के लिए एक तरह से नहीं है। अगर हम योग्यता की बात करें तो इस आधार पर तीसरा कथन असत्य है, पहला और दूसरा सत्य है, तो हमारा उत्तर ए, केवल एक और दो सत्य है। यहाँ पर इस प्रश्न का आधार यह है कि केरल में वर्तमान जो सरकार है वहां पर मुख्यमंत्री पिनारी विजयन के द्वारा प्रमुख रूप से यह आरोप लगाया गया है कि वहां पर जो वर्तमान राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान, उनके द्वारा एक समानांतर सरकार चलाने का प्रयास किया जा रहा है। इस आधार पर अगर हम देखें तो राज्यपाल के पद को लेकर जो विवाद की स्थितियां हैं वो पुनः एक तरह से उभरी हैं। तीसरे प्रश्न को देखते हैं, पोषक तत्व आधारित सब्सिडी योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आप ध्यान रखें, भारत में जो भी अलग-अलग प्रकार की खाद या उर्वरक का उपयोग किया जाता है उसमें एक सब्सिडी की जो योजना होती है वो पोषण के आधार पर है, और दूसरी अगर हम देखें तो सरकार के द्वारा यूरिया पर एक तरह से सब्सिडी दी जाती है। यूरिया पर सब्सिडी का आधार यह है कि भारत सरकार के द्वारा यूरिया का एमआरपी यानी अधिकतम खुदरा मूल्य बताया जाता है, और जो भी यूरिया उत्पादक कंपनी की लागत होती है उसका अंतर एक तरह से सब्सिडी के रूप में उत्पादक कंपनियों को दिया जाता है। जैसे मान लीजिए 50 किलो यूरिया के एमआरपी हम मान लेते हैं तीन सौ रुपये है और लागत कही जाती है मान लीजिए सात सौ रुपये, तो यहाँ पर ये चार सौ रुपये का जो अंतर है वो एक तरह से यूरिया उत्पादक कंपनियों को सरकार सब्सिडी में देती है।
जबकि अगर हम पोषण की यहाँ पर सब्सिडी की बात करें, जिसको न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी कहा जाता है, एनबीएस, इसमें अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से फास्फोरस, पोटेशियम, सल्फर इस प्रकार के जो भी पोषक तत्व हैं जिन खाद के माध्यम से मिलते हैं उनमें पोषण के आधार पर सरकार सब्सिडी देती है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो यह योजना प्रमुख रूप से भारत सरकार के अगर हम रासायनिक और उर्वरक मंत्रालय की बात करें तो उसमें प्रमुख रूप से उर्वरक विभाग के द्वारा दी जाती है। इस आधार पर अपने दोनों विकल्पों को देखते हैं। पहला, इस योजना के तहत वार्षिक आधार पर तय की गई सब्सिडी की एक निश्चित राशि सब्सिडी वाले फॉस्फेटिक और पोटासिक उर्वरकों, यूरिया को छोड़कर के प्रत्येक ग्रेड पर उनमें मौजूद पोषक तत्व के आधार पर प्रदान की जाती है। तो पहला कथन सत्य है। सरकार के द्वारा किसी भी वर्ष में यह बताया जाता है कि जो पोषक तत्व है वो कितना एक तरह से सब्सिडी प्राप्त करेगा और जितना खाद में पोषक तत्व होगा उतनी ही सब्सिडी दी जाती है। तो पहला कथन सत्य है। दूसरा, यह योजना कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत उर्वरक विभाग की है। तो ध्यान रखें, उर्वरक विभाग की अगर हम बात करें तो यह रसायन और उर्वरक मंत्रालय के अधीन है, न कि कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय। इस आधार पर दूसरा कथन असत्य है, केवल पहला सत्य है। हमारा उत्तर है ए, केवल एक सत्य है। हमारे इस प्रश्न का आधार प्रमुख रूप से यह है कि भारत में अगर हम देखें तो उर्वरक के जो मूल्य हैं वो तेजी से एक तरह से बढ़ सकते हैं, लेकिन सरकार के द्वारा जो सब्सिडी है उसको लगातार बढ़ाकर एक तरह से मूल्यों को नियंत्रित करने का प्रयास किया गया है कि यह मूल्य अधिक न बढ़े। आप ध्यान दें, जब से रूस और यूक्रेन के विवाद की स्थितियां चल रही हैं उसके बाद से उर्वरक के मूल्य लगातार बढ़ते जा रहे हैं। सरकार के द्वारा प्रमुख रूप से अगर हम देखें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, साथ साथ अगर हम सल्फर की बात करें, इस आधार पर जो भी एक तरह से खाद है उनमें पोषण के आधार पर जो सब्सिडी दी जाती है उसके लिए बजट में अगर हम देखें इस वित्तीय वर्ष में इक्कीस हजार करोड़ का सरकार ने धन आवंटन किया था। अब सरकार ने इसको बढ़ा दिया है और यह आवंटन बढ़कर इक्यावन हजार आठ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए कर दिया गया है। यहाँ पर हम ध्यान रखें, सरकार के द्वारा बजट में प्रमुख रूप से दो हजार बाईस-तेईस के लिए जो एक तरह से अनुमान रखा गया था वो लगभग एक दशमलव शून्य पाँच लाख करोड़ रुपए था। अब सरकार का मानना है कि यूरिया और पोषण के आधार पर जो सब्सिडी दी जाती है उसको मिलाकर कुल मिलाकर दो दशमलव दो पाँच लाख करोड़ रुपए खर्च होंगे, यानी लगभग दो गुना हो जाएगा। और अगर हम इसकी तुलना करके देखते हैं, प्रमुख रूप से सरकार के द्वारा जो 2021-22 में खर्च किया गया था वो केवल एक दशमलव छह पाँच लाख करोड़ रुपए था। तो आप देखें कहीं ना कहीं सरकार का जो बिल है वो तेजी से एक तरह से बढ़ने की स्थिति में जा रहा है। आज के चौथे प्रश्न को हम देखते हैं, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग एक संवैधानिक निकाय है, यह किस संवैधानिक संशोधन द्वारा स्थापित किया गया था? आप ध्यान रखें, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की जो स्थापना है वो नवासीवें संविधान संशोधन विधेयक के माध्यम से एक तरह से की गई थी और ये विधेयक अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से 2003 का था। तो इस संशोधन के आधार पर आप देखें एक तरह से राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना की गई थी।
और इस संविधान संशोधन के माध्यम से हमारा जो अनुच्छेद 338 है उसमें एक तरह से संशोधन किया गया और साथ साथ एक नया अगर हम अनुच्छेद देखें तो अनुच्छेद 338 ए जोड़ा गया। इस रूप में हमारा उत्तर है सी, नवासीवां संविधान संशोधन अधिनियम। यहाँ पर इस प्रश्न का आधार प्रमुख रूप से यह है कि अगर हम जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो वहां पर राष्ट्रीय जनजाति आयोग के द्वारा जो पहाड़ी एक तरह से समूह है उनको अनुसूचित जनजाति का एक दर्जा यहाँ पर दिया जा रहा है और उस सूची में इनको एक तरह से शामिल किया जाएगा। और इस आधार पर आयोग का यह मानना है कि अगर हम पड्डारी ट्राइब और कोली और गड्ढा ब्राह्मण की बात करें तो ये प्रमुख रूप से शेड्यूल्ड ट्राइब यानी अनुसूचित जनजाति की सूची में जम्मू कश्मीर में एक तरह से शामिल मानी जाएंगी। दैनिक क्विज के दूसरे भाग में हम UPSC के द्वारा विगत वर्षों में प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए प्रश्न आपको अभ्यास के लिए देते हैं। तो यहाँ पर आज हमने 2022 की यानी इस वर्ष की प्रारंभिक परीक्षा में पूछा गया प्रश्न आपको अभ्यास के लिए दिया है। प्रश्न को देखते हैं। भारत में कार्य कर रही विदेशी स्वामित्व की ई वाणिज्य फर्मों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा या कौन से सही हैं यह है। प्रमुख रूप से भारत में जो ई कॉमर्स कंपनियां काम कर रही हैं उनके लिए 2021 का जो नियम है उसमें अगर हम देखें तो पहला बिंदु एक तरह से यहाँ पर गलत है, क्योंकि जो भी ई कॉमर्स के इस तरह के प्लेटफॉर्म है जिसमें विदेशी स्वामित्व है वो अपने प्लेटफॉर्म को बाजार स्थान के रूप में प्रस्तुत करने के अतिरिक्त अपने स्वयं के माल का जो विक्रय है वो एक तरह से नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप बाजार स्थान के रूप में एक तरह से उपलब्ध कराते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप स्वयं के उत्पाद को यहाँ पर एक तरह से नहीं बेचेंगे। आपके स्वयं के या आपसे संबंधित जो भी संस्था या कंपनियां हैं उनसे संबंधित जो उत्पाद है वो आपके इस ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर नहीं होंगे। इस आधार पर आप देखें तो पहला विकल्प गलत है। दूसरा, वे अपने प्लेटफॉर्म पर किस अंश तक बड़े विक्रेताओं को स्वीकार कर सकते हैं यह सीमित है। यानी ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म पर अलग-अलग प्रकार के विक्रेताओं को जो आप स्वीकार करते हैं तो बड़ी कंपनियां या अन्य स्तर की कंपनियां उसमें कह सकते हैं कुछ एक लिमिट दी गई है कितना आप स्वीकार कर सकते हैं। तो इस आधार पर दूसरा कथन यहाँ पर आपका सत्य है। इस आधार पर पहला कथन असत्य है, दूसरा सत्य है, तो हमारा उत्तर है बी, केवल दो सत्य है। दैनिक क्विज के तीसरे और अंतिम भाग में हम आज के तथ्य की चर्चा करते हैं और आज का हमारा महत्वपूर्ण तथ्य है कॉमन इनकम टैक्स रिटर्न। वित्त मंत्रालय के द्वारा सभी प्रकार के जो करदाता हैं उनके लिए एक common income tax return form का एक प्रस्ताव रखा गया है। इस common income tax return form के संदर्भ में आप देखें, मंगलवार को एक तरह से इसे जारी किया गया है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के द्वारा, सीबीडीटी। आप ध्यान रखें, यह जो संस्था होती है यह भारत में प्रत्यक्ष कर के लिए एक तरह से उत्तरदायी है और जब हम बात करते हैं प्रत्यक्ष कर की तो आयकर एक प्रकार का प्रत्यक्ष कर है। और यहाँ पर यह कहा गया है कि यह जो एक कॉमन आईटीआर फॉर्म का मसौदा या ड्राफ्ट जारी किया गया है, इसके बारे में जो भी हितधारक हैं या जो पब्लिक है वो 15 दिसंबर तक अपने इनपुट दे सकती है और इस इनपुट के आधार पर वित्त मंत्रालय अंतिम रूप में यह निर्णय लेगा कि कॉमन इनकम टैक्स रिटर्न को एक तरह से जो फॉर्म के रूप में लाया गया है वो कैसे एक तरह से आगे संचालित होगा। तो अभी केवल इसका ड्राफ्ट यहाँ पर लाया गया है।
अगर हम common income tax return form की बात करें तो वर्तमान स्थितियों में भारत में इस तरह के सात अलग अलग फॉर्म है जो आप भर सकते हैं। जैसे अगर हम पहले फॉर्म की बात करें आईटीआर फॉर्म वन, जिसे सहज के नाम से भी जाना जाता है, तो यह छोटे और मध्यम करदाताओं के लिए है। सहज फॉर्म का उपयोग करके आप आईटीआर तभी फाइल करते हैं जब 50 लाख रुपए तक की आय वाली एक तरह से आप व्यक्ति हो। आप एक तरह से वेतन या किसी गृह संपत्ति या अन्य स्रोत जिसमें ब्याज आपका शामिल है उसके माध्यम से आपको एक तरह से आय यहाँ पर मिलती है। सामान्य जो करदाता है वो प्रमुख रूप से आईटीआर फॉर्म वन यानी जो सहज फॉर्म होता है उसका उपयोग करता है। जब हम आईटीआर टू की बात करते हैं तो आवासीय संपत्ति से अगर आपको कोई आय आती है तो उसका जो रिटर्न है वो आईटीआर टू के माध्यम से भरा जाता है। आईटीआर तीन की अगर हम बात करें तो जिनकी आय व्यवसाय या किसी पेशे से आती है, किसी प्रकार के बिजनेस से आती है, वो आईटीआर तीन एक तरह से रिटर्न फाइल करते हैं। आईटीआर फोर इसे सुगम फॉर्म भी कहा जाता है। और आप देखें आईटीआर वन सहज की तरह ही होता है, यानी अगर हम पहला वाला जो फॉर्म है उसको चौथे के साथ में लगभग मिला सकते हैं। थोड़ा अंतर यह है कि यहाँ पर जिन व्यक्तियों की बात की जा रही है या हिंदू अविभाजित परिवारों की बात की जा रही है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली या अन्य प्रकार की फर्म की बात की जा रही है, वो सुगम फॉर्म को भरकर अपना रिटर्न दाखिल कर सकते हैं। और यहाँ पर आय 50 लाख रुपए तक हो सकती है। और आप ध्यान रखें यहाँ पर जो बिंदु महत्वपूर्ण है कि विभिन्न प्रकार के जो आपके बिजनेस होते हैं, किसी तरह का आपका व्यापार है, उससे आपको जो आमदनी आती है एक व्यक्ति के रूप में या हिंदू अविभाजित परिवार के रूप में या एक कंपनी के रूप में, आप आईटीआर फोर के माध्यम से उसका रिटर्न फाइल करते हैं। यहाँ पर आप ध्यान रखें आईटीआर तीन और चार में अंतर प्रमुख रूप से आमदनी को लेकर है। आईटीआर तीन में आप देखें कोई आय की ऐसी लिमिट नहीं है, लेकिन आईटीआर फोर में आप देखें 50 लाख रुपए तक की आय है तभी आप आईटीआर फोर यानी सुगम फॉर्म को भर सकते हैं। जब हम आईटीआर फाइव की बात करते हैं तो सीमित देयता भागीदारी यानी लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप जो कंपनियां हैं वो प्रमुख रूप से आईटीआर फाइव के माध्यम से रिटर्न फाइल करती हैं। जहां तक हम आईटीआर सिक्स की बात करें तो यह एक तरह से आप देखें अन्य जो व्यवसाय होते हैं उनके लिए यहाँ पर रिटर्न फाइल करने की स्थिति दिखाता है। आईटीआर सेवन की अगर हम बात करें तो जो भी ट्रस्ट हैं या एक तरह से नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन गैर लाभकारी संगठन है वो अपने रिटर्न को आईटीआर सेवन के माध्यम से भरती हैं। यहाँ पर जो common income tax return form लाया गया है इसमें ये सातों एक तरह से सम्मिलित किए जाएंगे। तो प्रमुख रूप से आप ध्यान रखें जो आईटीआर सेवन है जो एक तरह से ट्रस्ट और गैर लाभकारी संगठनों के लिए, उसको छोड़कर सामान्य रूप में सभी जो एक तरह से रिटर्न भरने वाले हैं वो इस कॉमन आईटीआर फॉर्म का उपयोग कर सकते हैं। ध्यान रखें नया जो कॉमन आईटीआर फॉर्म लाया जा रहा है उसमें आभासी यानी डिजिटल संपत्ति से यानी डिजिटल एसेट के माध्यम से आपको कोई आय एक तरह से होती है तो उसके बारे में अलग से इसमें एक तरह से कॉलम बनाया गया है जहां पर आपको डिजिटल आय से जो भी एक तरह से स्थिति बनती है उसका ब्यौरा यहां पर देना है। यानी डिजिटल संपत्ति से आप किसी भी प्रकार की आय प्राप्त करते हैं आपको नए कॉमन आईटीआर फॉर्म में उसके बारे में बताना पड़ेगा, क्योंकि वहां पर उसके बारे में अलग से पूछा गया है। यहां पर वित्त मंत्रालय के द्वारा स्पष्ट कहा गया है कि आईटीआर वन और आईटीआर चार ये एक तरह से जारी रहेंगे और सामान्य करदाता इसका उपयोग करके अपने रिटर्न फाइल कर सकते हैं। उनके पास विकल्प होगा कि वो आईटीआर या आईटीआर 4 का उपयोग करें, या जो एक तरह से कॉमन आईटीआर का जो रिटर्न का फॉर्म आ रहा है आप उसका उपयोग कर सकते हैं। ये आपकी एक तरह से मर्जी रहेगी। यहाँ पर वित्त मंत्रालय का कहना है कि जब हम कॉमन आईटीआर फॉर्म को लेकर आ रहे हैं तो यह अंतर्राष्ट्रीय एक तरह से सर्वोत्तम प्रथा है जो ज्यादातर देशों में उपयोग की जा रही है, जिससे आईटीआर के रिटर्न को लेकर जो स्थितियां हैं उनको एकीकृत किया जा सकता है। इसी के साथ साथ जो भी आईटीआर को भरने में आपको समय लगता है वो प्रक्रिया आसान हो जाए, यह भी कॉमन आईटीआर फॉर्म का एक तरह से उद्देश्य है। यहाँ पर वित्त मंत्रालय का कहना है कि कॉमन आईटीआर फॉर्म में आप देखें तो करदाताओं से कुछ सामान्य सवाल पूछे जाएंगे और उन सवालों के जो जवाब होंगे उसके आधार पर आपको वहां पर एक अनुसूची या शेड्यूल मिलेगा, जिसके आधार पर आप एक तरह से कर भर सकते हैं। तो आपसे ये पूछा जाए कि आपकी आय का स्रोत क्या है, तो आपका जो उत्तर होगा उसके आधार पर आईटीआर का जो कॉमन फॉर्म होगा उसमें आपको कैसे कर भरना है वो एक तरह से विस्तार से दिया जाएगा। यह हमारा 3 नवंबर 2022 का दैनिक क्विज है। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के दैनिक क्विज हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S Exam Prep IAS Hindi को आप बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें, शेयर करें और अभी तक अगर आपने हमारे BYJU'S Exam Prep IAS Hindi YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।